नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज नेशन, आपके साथ मैं हूं लक्ष्य शर्मा। WTC final यानी कि वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में भारतीय टीम को मिली है करारी शिकस्त। जी हां, ऑस्ट्रेलिया ने टीम इंडिया को 209 रनों से रौंदते हुए पहली बार WTC का खिताब अपने नाम किया है। टीम इंडिया जो पिछली बार यानी साल 2021 में न्यूजीलैंड से फाइनल में हारी थी, वो इस साल भी यानी इस बार भी कुछ कमाल नहीं कर पाई और ऑस्ट्रेलिया के सामने चाहे गेंदबाज हो चाहे बल्लेबाज हो, दोनों ने ही सरेंडर कर दिया और अंत में दोबारा से उपविजेता टीम इंडिया रही। आप बात करें, देखिए टीम इंडिया पहले दिन से ही बैकफुट पे नजर आई। पहली पारी में जब ऑस्ट्रेलिया ने चार सौ उनहत्तर रन बनाए तो उसके जवाब में आप सभी को पता है कि टीम इंडिया दो सौ छियानवे रन पे सिमट गई। इसके बाद ऑस्ट्रेलिया ने दूसरी पारी दो सौ सत्तर रन पे डिक्लेयर कर दी, तो वहीं चौथी पारी में टीम इंडिया केवल दो सौ चौंतीस रन बनाकर ऑल आउट हो गए। अब इसके बाद दो सौ नौ रन से हार मिलती है। कप्तान रोहित शर्मा प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए आते हैं और फिर से वही बहाना मारते हैं जो वो शुरुआत से मारते आए हैं। वो कहते हैं, देखिए सबसे पहले उन्होंने कहा कि देखिए हमने पहली पारी में अच्छी गेंदबाजी करी, लेकिन टॉस हमारे हक में गया, हमारे लिए ये अच्छी बात रही। इसके बाद हमने पहले सेशन में अच्छी गेंदबाजी करी, लेकिन यहाँ से जो स्मिथ और ट्रेविस हेड है वो हमसे मैच दूर लेके चले गए। उन्होंने खासकर ट्रेविस हेड की बल्लेबाजी की तारीफ करी। उन्होंने कहा कि ट्रेविस हेड जिस तरीके से उन्होंने पहली पारी में बल्लेबाजी करी वो वहां से हमारे लिए गेम ले दूर ले गए। हमने कई प्लान बनाए, हमने प्लान ए बनाया, प्लान बी बनाया, प्लान सी बनाया ट्रेविस हेड और स्मिथ के लिए, लेकिन कोई भी प्लान काम नहीं किया और ये दोनों बल्लेबाजों की साझेदारी की वजह से ही हम मैच में पीछे हट गए। वहीं तैयारियों को लेकर उन्होंने कहा कि देखिए तैयारियों के लिए हमको मौका ठीक से नहीं मिला, समय तो मिला हमको, लेकिन इतना समय नहीं मिला कि हम अपनी तैयारियां पूरी कर पाए। लेकिन इसके साथ उन्होंने ये साफ कर दिया कि ये कोई एक्सक्यूज़ नहीं है, ये कोई बहाना नहीं है, हमने खराब खेल खेला है और जो ऑस्ट्रेलिया है वो बहुत अच्छा खेली है। हमको क्रेडिट देना होगा ऑस्ट्रेलिया की क्रिकेट टीम को भी, जिन्होंने हमें पांचों के पांचों दिन बैकफुट पे रखा और ऑस्ट्रेलिया ने आ, को उन्होंने बधाई भी दी। उन्होंने कहा कि ऑस्ट्रेलिया ये जीत डिजर्व करता था, लेकिन वहीं उन्होंने कहा कि देखिए आप हमारे बारे में आलोचना कर सकते हैं, इस टेस्ट मैच के बारे में बातचीत कर सकते हैं, लेकिन आपको हमारी पिछले दो साल की मेहनत को भी याद रखना होगा। अगर हम यहाँ तक पहुंचे हैं तो पिछले दो साल में हमने बेहद शानदार क्रिकेट खेली है और इसी वजह से हम यहाँ पर WTC final खेल रहे हैं। और अंत में उन्होंने कहा, उन्होंने अपने जो फैंस हैं जो स्टेडियम में आए थे उनको धन्यवाद कहा। उन्होंने कहा कि आपके सपोर्ट के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, पांचों दिन आ, आप सपोर्ट के लिए आए और ऑस्ट्रेलिया से ज़्यादा हमको सपोर्ट मिल रहा था, उसके लिए हमारे सारे फैंस को बहुत बहुत शुक्रिया। तो रोहित शर्मा ने तो पल्ला झाड़ दिया, उन्होंने तो कह दिया कि हमसे ज़्यादा ऑस्ट्रेलिया अच्छा खेली है, तो ये बात तो शायद हमें भी पता है, तभी तो ऑस्ट्रेलिया जीती है। तो रोहित शर्मा के बारे में क्या कहेंगे, उनकी कप्तानी के बारे में क्या कहेंगे, टीम इंडिया के प्रदर्शन के बारे में आप क्या कहेंगे, और ऑस्ट्रेलिया को बधाई जरूर दें। इसके अलावा अगर आपने अब तक न्यूज़ नेशन को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द कर लीजिए, क्योंकि आपको यहाँ पर देश और दुनिया की खबर तो देखने को मिलती है, इसके अलावा पूरे डब्ल्यूटीसी में आपको ओकिनावा प्रेजेंट्स कौन बनेगा टेस्ट चैंपियन में एक से बढ़कर एक स्टोरी देखने को मिली है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका।